राम राम स्राम मैं हूँ प्रिया मैं हूँ आयंट और आपको सब्सक्राइब करने वाले बेज़ ट्रेलर पर और यह हिंदी में आया है इसमें है लीड रोल में अधिवी शेश तो सबसे पहले हम यह देख देखेते हैं उसके बाद डिसक्रेश करेंगे लेट्स के इसमें पाकिसान नों कि आपके शुमारी तरफ है और उंकी हमारा ही तो इसमारा ही तो इसमारा ही तो इसमारा ही तो इसमीप आपकोट पुटो वह अच्छी लोह नहीं है, बहुत बुरे लोग है, पता है, मैं कितना डर गई थी, यू मा, ना के लिए हूँ ना, बेटा, ये NTA, आर्मी, तुझे कुछ हो गया तो, अर्मा ऐसे ही सुझेगी तो, जब संदीप में आर्मी जॉइन करने का फैसला किया था, हमें मन्सूर नहीं था, हर गड़ी, हर पल, उसकी जिम्देगी खतरी में होगी, बदाट से सोल्जर स्लाइफ, ये पिक्ट सोल्जर स्लाइफ, जिम्देख, पिक्ट समय तो, बड़ी, सुझे ऑसल्जर से खतरी में आर्मी, ये विया हुआ हो ओगज एक इसा में इसा नहीं होला है, एक सोलजर बना नेगिव मेजर आप देर नाप कोई अप देर पर हमारे इनक्षिन की बज़ए से अखर एक ली जांगे तुमें जिम्दगी ने फिर कभी अपको सोलजर ने पला पूंगा सर्थ एनस जी जी जोड़ में घटे हो गया अब कमाएंगे मेजर संदीप कमें मेजर संदीप अब है दोंट गप में मेजर संदीप अनिक्रिष्ण वो रूकसताता था वो पीचे हच सथा था उसको पथा था कि वो जिन्माद भी लौटेगा फिर भी आगे बढ़ा उस्मे मौत के आंखो में आंखे आतर कहा कि तुन अरी चान ले सकते हो लेकिन मेरे देश को नहीं यूमे जेक लिए जेक मेरे बेटी की कहानी सिर्फ उस अटेक के बारे में नहीं है इसकी अपनी एक सिंदगी है इसकी अपनी एक सिंदगी है इस ट्रेलर के बारे में मतलब क्या बात करें यह एक पूरी की पूरी रियल स्टूरी है यह मेजर संदीप उनिकृष्णन सर की रियल स्टूरी है बच्पन से लेके इसमें सिर्फ जो 26-11 वाला केस हुआ था वही नहीं है यह उनके बच्पन से लेके उन्होंने जो लास्ट कुछ गंटा तक जो फाइट करी है उन्होंने जो देश के लिए अपनी सहाधत दिये वहां तक यह मूवी मतलब यह स्टोरी है जो 26-11 टेरर अटेक हुआ था उसमें वो शहीद हुए थे तो यह पूरी स्टोरी में तब उन्होंने ने आर्मी जोईन की उनकी फैमिली क्या चाती थी उनसे और फिर उनकी जो लाइफ लाव लाइफ उसके बारे में और उनके जो प्लांस थे वो सारा कुछ इस मूवी में दिखाया जाएगा बट यह जो ट्रेलर आएगा है जैसे इसमें बोलते भी दिखाते कि वो मतलब वापिस पीछे भी अड़ सकते थे वो बाहर आ सकते थे लेकिन उनको पता था कि मैं रहूंगा तो मैं जिन्दा वापस ने रहा है वो इसमें दिखाया कि मैं अगर यहां हूं तो मैं जितने लोगों की जान बचा सकता हूं उतनी बचाओंगा मैं खुद की जान की परवा नहीं करूँगा यह सोच होती है यह इतने फाइनेस एक्टर्स है ना इनको देखते हैं तो यह से लगता है यह खुद वही वही किर्दार है और उसी तरह का यह लगता कि यह मूवी कर रहे हैं गूसबंस आगे थे इतना बहुत तकड़ा ट्रेलर था और इस मूवी को देखना मतलब हो रहा है कि जली से मू हमारे लिए हमारी जान बचाने के लिए तो इनकी लाइफ जैसे वो शेयर सांग मूवी की आई थे तो इस तरह भी मूवी बन ली चाहिए जंदर हाँ तो हमारे इंडिया के जो हमारे देश के लिए बहुत कुछ करा है उनको पर ऐसी मूवी आने चाहिए और मेजर का लिए काफी अच्छा है मतलब मेजर संदीप उनिकृष्णन सर को हमारा भी स्ट्यूट है पर अच्छा है वह बहुत ही बड़ी बात है उनकी फैमिली ने यह परमिशन दी यह मूवी के लिए यह बहुत बड़ी बात है अब हमकी स्टोरी और अच्छे से जानने को मिलेगी तो हम तो इस मूवी का वेट कर रहे हैं हमें यह त्रेलर काफी अच्छा लगा आपको कैस पसंद्धा पसंद्धा आए तो लाइक करना चैनल करें चैनल को सब्सक्राइब करना कमेंड करना सजेशन दिना और अपना सपोर्ट इस चैनल पर यह बनाया रखना सो मिलते है चलती नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू सो मच पर वाचिंग बाबाए